अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक होंगे। आज जो रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो है beef koftay. इजी तरीके से कैसे बनता है। जो मेन इंग्रेडिएंट्स इसमें जाएंगे, हाफ़ के जी हमारे पास कीमा, एक अदद प्याज और एक अदद थूम है, तीन टेबल स्पून हमारे पास बेसन था। इसके बाद हाफ वन वन टीस्पून हमारे मसाले हैं, रेड चिली, दरा मिर्च, नमक, धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून हमारे पास हल्दी है। इन सब मसालों को हम मिक्स करके धनिया, इसको प्याज, लहसुन और कीमे को हम चॉपर में पीस लेंगे। चॉपर में हमने अपना इनको मिक्स करके मसाले डाल के हम इसको पीस रहे हैं। ताकि ये स्मूथ हो जाए। ये देखिए, अब हम बेसन को जो तीन चम्मच हमने आपको बताया टेबल स्पून, उसको हल्का सा फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद हम इसको अपने बैटर में शामिल कर रहे हैं। इसी में हम एक अंडा, थोड़ा सा ऑयल, एक चम्मच, इसको हम मिक्स कर लेंगे आपस में। सही तरीके से हम इसको स्मूथली मिक्स करेंगे। फिर हल्का सा हाथों को तेल लगाएंगे ताकि चिपके ना और क्रैक्स के बगैर हमारे जो koftay हैं वो बन जाएं। कोफ्तों को सही क्रैक्स नहीं आने चाहिए। अगर क्रैक्स आए तो वो तलने के टाइम पे भी प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। सारे कीमे के हम मैंने koftay बना लिए हैं तकरीबन। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक थोड़े बड़े साइज़ के या छोटे साइज़ के कीमे के koftay बना सकते हैं। सारे मैंने बना लिए। अब एक कढ़ाई में हमने दो चम्मच ऑयल लेके उसमें हमने अपना प्याज गोल्डन ब्राउन करना है। गोल्डन ब्राउन करने के बाद हम मैंने इसमें ऐड किया है अपना लहसुन। लहसुन के बाद हम इसमें साथ अपने सारे मसाले जो हमने आपको पहले दिखाए हैं वो हम इसमें डाल रहे हैं। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर डालने के बाद हम इसको थोड़ा सा सोते करेंगे टमाटरों को। फिर हम एक इसको मिक्सचर में डाल के ब्लेंड करेंगे ताकि जो मसाला बनाने में, भूनने में हमारा टाइम है वो ज़ाया ना हो। ये देखिए, थोड़ा सा चमचा चलाएंगे हम इसमें। हाफ प्याली हमने इसमें दही ऐड की है। इसको हम भूनेंगे।
साथ ही मैंने ऑयल गर्म करने होने के लिए रख दिया था कोफ्तों को तलने के लिए। अब मैं साथ साथ koftay तलूँगी और साथ साथ मैं अपने मसाले को भी देखती जाऊँगी ताकि हमारे टाइम की बचत हो। ये देखिए, कोफ्तों को मैंने डार्क ब्राउन नहीं करना, लाइट ब्राउन सा ही कलर दूँगी। बस ज़्यादा चमचा भी नहीं चलाना ताकि हमारे koftay जो हैं वो टूटे ना। साथ हमारा मसाला भी तैयार हो रहा है। ये देखिए कोफ्तों का कलर। बस थोड़ा सा और मैं इनको कलर दूंगी और फिर इनको निकाल लूँगी। हमारे मसाले ने बबल्स बनाने शुरू कर, इसका मतलब हमारा मसाला भी तकरीबन रेडी हो चुका है। ये देखिए नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह कितना प्यारा कलर आ रहा है कोफ्तों में भी, और हमारे koftay जो हैं वो टूटे भी नहीं हैं। सब तो कोफ्तों को मैंने निकाल लिया तल के। अब इसमें ये देखिए मसाला हमारा तैयार हो गया। अब इसमें मैं वन एंड हाफ ग्लास पानी डाल के उबाल आने तक इसको उबाल आ जाए तो फिर मैं इसको दो मिनट के लिए दम लगाऊंगी। थोड़ा सा हमारा जो मसाला है वो कच्चा ना रहे, जो पानी है वो पक जाए। फिर मैं इसमें koftay ऐड करूँगी। दो मिनट के बाद मैंने इसको दम से हटाया है, फिर मैंने इसमें koftay ऐड किए। ये देखिए माशाल्लाह, ये कोफ्तों को मैं तकरीबन दस मिनट तक हल्की आंच पे पकने के लिए रख दूँगी ताकि ये अंदर से भी कुक हो जाएं। आंच को मैं अब स्लो कर दूँगी। ये देखिए हमारे माशाल्लाह koftay तैयार हो गए हैं। इसको हमने गार्निश किया धनिया के साथ। ये मैं अब इसको डिश आउट कर रही हूँ। ये देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा कलर इसमें आया है। ये देखिए koftay हमारे तैयार हो चुके हैं। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह व्यूअर्स, ग्रेवी भी देखिए इसकी माशाल्लाह, ना कम है ना ज़्यादा। अगर आपको कम चाहिए तो आप इस पानी को थोड़ा सा और सुखा लें।
मैं अब उसको धनिया से गार्निश कर रही हूँ। व्यूवर्स, ये देखिए माशाल्लाह koftay कितना नरम और खस्ता बना है। व्यूवर्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को लाइक कीजिए और आगे शेयर कीजिए। ये देखिए मैं खा के अब देख रही हूँ, माशाल्लाह बहुत मज़े का बना था, मज़ेदार। व्यूवर्स, आप लोग भी ट्राई कीजिए, लाजमी ट्राई कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स हमें दीजिए। बहुत नरम और अच्छे बने थे हमारे koftay.